राधे राधे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आज की हमारी कहानी का नाम है साथ है। रमन और वान्या पार्टी से होकर घर पर आए तो देखा कि पूरे घर की लाइट बंद है और सासू माँ हॉल में लाइट और टीवी चलाकर बैठी हुई है। वन्या अपने कमरे में चेंज करने के लिए जा ही रही थी कि इतने में सासू माँ की नज़र वन्या पर पड़ी और वे फट से बोली, बहू मुझे बहुत जोर से भूख लग रही है, फटाफट से खाना बना दो, रात के दस बजने को आए हैं, तुम लोग तो खा पी करके आए हो पर मैं तो यहाँ भूखी बैठी हूँ। इससे पहले वन्या कुछ कहती, ये बात सुनकर रमन बोला, तुमने जाने से पहले माँ के लिए खाना नहीं बनाया था क्या? इतनी लापरवाह कैसे हो सकती हो तुम? माँ ने कहा था कि मेरे लिए अपनी बातें बाद में करना, मुझे भूख बहुत जोरों से लग रही है, पहले मुझे खाना खिला दो। सासू माँ ने वन्या की बात काटते हुए कहा, अब खड़ी खड़ी देख क्या रही हो, जल्दी जाओ खाना बना दो, बाद में चेंज करती रहना। रमन ने वन्या को लगभग डांटते हुए कहा। वन्या बिना चेंज किए ही रसोई में आ गई और सासू माँ के लिए खाना बनाने लगी। खाना बनाने के बाद सुषमा को खाना परोसा। उसके बाद रसोई साफ करके बर्तन धोकर वन्या कमरे में आ गई और जाकर बिना चेंज किए ही बिस्तर पर लेट गई। उसे लेटा देखकर रमन ने कहा, अरे तुमने अभी तक कपड़े चेंज नहीं किए, कितनी आलसी हो गई हो तुम आजकल। आजकल जाने से पहले माँ के लिए खाना भी नहीं बनाकर जाती, पिछली बार भी यही हुआ था। अरे पिछली बार तो माँ जी ने मुझे खुद खाना बनाने से इनकार किया था, ये कहकर कि मैं अपने लिए खुद खाना बना लूंगी। हाँ तो मुझे अकेले डर लग रहा था, इसीलिए खाना नहीं बनाया। और मेरे लिए दो रोटी बनाने में तू थक गई क्या? देख अभी तक कपड़े भी चेंज नहीं किए, ऐसी महंगे मोल की साड़ी को यूं ही बर्बाद कर रही है। कमरे में आती हुई सासू माँ ने कहा। सासू माँ को कमरे में देखकर वानिया बिस्तर पर बैठ गई। कर रही हूँ चेंज, थोड़ा थक गई थी इसीलिए। अरे बाहर जाकर आने में ही थक गई तुम, वहाँ कौन सा काम कर रही थी तुम? आजकल की औरतों का बड़ा अजीब है, बन ठन के बाहर घूम फिर कर के आती हो और फिर कहती हो कि हम थक गए हैं। भला बाहर जाकर आने में कोई थकता है क्या? हम तो नहीं थकते थे। इतने में बात को काटते हुए रमन बोला, कुछ चाहिए था माँ? हाँ मैं तो पूछने आई थी कि पार्टी कैसी रही, कौन कौन आया था? सासू माँ ने वहीं बैठते हुए कहा, गया आधा घंटा, अब ये माँ बेटे की टीम आधे घंटे से पहले उठने से रही। मन ही मन ये सोचकर वान्या ने अपने कपड़े लिए और दूसरे कमरे में चेंज करने चली गई। आखिर पहली बार का तो है नहीं, हर बार यही होता था। वान्या को जब भी कहीं बाहर जाना होता था तो सासू माँ का खाना बनाकर ही जाती थी। पर अभी सासू माँ ने नया सा गुफा बनाया है। पिछले दो बार से वान्या को जब भी कहीं जाना होता है तो वो उसे खाना बनाने से इनकार कर देती है। कहती है कि मैं अपने लिए खुद ही कुछ अच्छा सा बना लूंगी, तू तो रहने ही दे। पर दोनों बार ही ऐसा हुआ कि वान्या को आकर खाना बनाना ही पड़ा। खैर, कुछ दिन बाद वान्या और रमन को फिर एक रिश्तेदार के यहाँ जन्म उत्सव में जाना पड़ा। उससे पहले वान्या रसोई में खाना बनाने गई तो सासू माँ ने मना कर दिया, तू रहने दे, मैं अपने लिए खाना खुद बना लूंगी। माँ जी, आपको अकेले डर लगता है ना, और आप साथ भी नहीं चल रही हैं, तो मैं आपके लिए खाना बना के जाती हूँ। हाँ, तू तो चाहती ही नहीं है कि मैं अपनी पसंद का कुछ बना के खा लूँ। अब मेरा घर थोड़ी न है, तुम लोगों की गृहस्थी है ना, तुम्हारे हिसाब से चलना पड़ेगा मुझे। वन्या का मन तो किया कि अपना सिर फोड़ लूं, ऐसे इंसान का क्या करे जो हर चीज में कमी निकालता है। रमन ने इशारा किया तो वान्या चुपचाप तैयार होकर रमन के साथ चली गई। लेकिन आते समय वान्या ने रास्ते में होटल से खाना पैक करवाया तो रमन ने मना किया, अरे माँ अभी तक भूखी होगी क्या? उन्होंने तो खाना बना भी लिया होगा और खा भी लिया होगा। मेरी माँ हर काम में तेज है, माफ करना पतिदेव, लेकिन मैं आपकी माँ को आपसे ज्यादा जानती हूँ। उसके आगे रमन ने कुछ नहीं कहा। जब वापस आए तो जो चीज की उम्मीद थी वही हुआ। सासू माँ अभी तक भूखी बैठी थी, उन लोगों का इंतजार कर रही थी। उन लोगों के आते ही बोली, बहू मेरे लिए फटाफट खाना बना दे, मुझे बहुत जोर से भूख लग रही है। वान्या मुस्कुराते हुए रसोई में गई और खाना लगा करके ले आई। इतनी जल्दी खाना बना भी लिया? नहीं मम्मी जी, आते समय बाहर से ही खाना लेकर आई थी, फालतू के पैसे खर्च कर दिए। खाना बनाने में जोर आ रहा था क्या? नहीं, मुझे लगा आप भूखी होंगी, इसीलिए खाना ले आई हूँ। अब आप खाना खा लीजिए। सासू माँ ने रमन की तरफ देखा कि रमन कुछ तो बोलेगा।
पर रमन ने भी वान्या का समर्थन कर रहा था, उनसे कुछ बोलते न बना तो चुपचाप अपना खाना खाने लगी। हाँ, अब कभी नहीं कहती कि खाना मैं खुद बना लूंगी। आशा करती हूँ दोस्तों ये कहानी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा और इस कहानी पे आप लोगों की क्या राय है हमें comment करके ज़रूर बताइएगा। हमारी कहानियाँ सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।